सो हे हेलो एवरीवन, जय श्री महाकाल आप सभी लोगों को and welcome to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं इंस्टेंट हेल्दी डोसा की रेसिपी, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्लेन और सिंपल सी रेसिपी है और खाने में उतनी ज़्यादा स्वाद और उतनी ज़्यादा ना ये टेस्टी लगेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो मिक्सर का पॉट होता है, ध्यान रखना जो मिक्सर का पॉट है वो थोड़ा सा आप लोग बड़े साइज़ का इस्तेमाल करना है। उसमें हमने डाल देना है चावल का आटा। एक कटोरी के लगभग मैं यहाँ पर चावल का आटा यूज़ कर रही हूँ और एक कटोरी ही बेसन डालेंगे इसमें। मतलब जितना आप लोग चावल का आटा ले रहे हैं उतना ही सेम जो है बेसन का क्वांटिटी भी उतना ही रखना है। और दही भी जो है थोड़ी सी ना खट्टी वाली दही यहाँ पर हम यूज़ करेंगे इसमें। तो दही भी जो है मतलब तीनों जो है ना बेसन, चावल का आटा और दही, ये तीनों एक जैसे समान मात्रा में ही लेना है, कम ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है। और मैंने यहाँ पर एक बड़े साइज़ का जो आलू है कट करके वो मैंने छील के धो लेना है। धोने के बाद जो है उसको भी हमने पीस लेना है। तो इसको जो है थोड़ा, अगर इसमें हमने दही डाला है, अगर थोड़ा सा ना पानी डालने की ज़रूरत लग रही है तो ही आप पानी डालेंगे, नहीं तो ना बहुत अच्छे से जो है इसको हमने पीस लेना है। और पीसने के बाद आलू जो है, आलू को भी सेम थोड़ा सा पानी डाल के जो है पीस लेंगे। एकदम आलू जो है एकदम पतला पीसना है, आलू कहीं भी खड़े नहीं होने चाहिए थोड़े से भी, तो इसीलिए तो आलू भी मैंने अच्छे से पीस लिया है। आप लोग देख सकते हैं एकदम ना ग्रेवी जैसी जो है बैटर जो है हमारा यहाँ पर तैयार हो गया है। इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा स्वादानुसार नमक इसमें डाल देंगे। अगर आप लोग ना खट्टी दही अगर यूज़ करेंगे थोड़ी सी खट्टी वाली, तो आपको ना इसमें सोडा डालने की, जो खाने वाला सोडा होता है ना, उसकी डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। इसीलिए थोड़ी सी खट्टी दही यूज़ करना। अगर आप लोग दही का यूज़ ही नहीं कर रहे हो, दही घर में है ही नहीं, तो फिर भी आप लोग इसको बना सकते हैं। दही की जगह जो है पूरा जो मैंने पहले बताया है, चावल का आटा, बेसन और आलू जो है पीस लेना है। पीसने के बाद उसमें थोड़ा सा ना सोडा और नमक डाल के मिक्स करके उसको जो है थोड़ी देर के लिए रेस्ट करके रख देना है। अगर दही नहीं डाल रहे हो तो, अगर दही डाल रहे हैं खट्टी वाली तो सोडा वोडा की जो है कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसमें। तो जैसे हमारा डोसे का जो घोल हम, हम लोग तैयार करते हैं तो वैसे इसको तैयार कर लेना है। थोड़ी देर जो है दस से पंद्रह मिनट तक इसको हम लोग रेस्ट पे रख देंगे। यहाँ पर मैं एक स्पेशल वाली चटनी तैयार कर रही हूँ इसके साथ, डोसा के साथ जो है खाने के लिए। तो इसमें हमने लेना है लाल खड़ी मिर्च, इमली, सेंगदाने और नारियल। नारियल वो मैंने यहाँ पे छीला नहीं है, आप लोग चाहे तो छील सकते हैं। और फिर इसमें जो है डाल देना है हमने नमक। और ये सब कुछ जो है ना सारा इनको ना तेल में फ्राई कर लेना है। तेल में फ्राई करने के बाद ठंडा होने के बाद जो है मिक्सर में पीस लेंगे। और फिर सरसों तेल, जी सरसों तेल, सरसों और हींग का जो है तड़का लगा लेना है चटनी में। तो यहाँ पर ना डोसा का जो हमारा बैटर है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ना ऑरेंज कलर का जो फूड कलर होता है मैंने यहाँ पर उसका यूज़ किया है, वो बिल्कुल भी ऑप्शनल है। मैंने सोचा बच्चों के लिए बना रही हूँ तो थोड़ा सा ऑरेंज कलर का बच्चों को आ, मतलब कलर कलर के तो अच्छे लगते हैं, तो आप लोग ना कोई भी कलर मिला सकते हैं, नहीं तो ज़रूरी नहीं है कि कलर मिलाओ, बिल्कुल भी जो है वो ऑप्शनल है, मर्ज़ी आपकी है। प्लेन भी जो है आप लोग ऐसा इसको बना सकते हैं, ठीक है। तो डोसे के तवे पे जो है जैसे हम लोग नॉर्मली डोसा फैलाते हैं तो वैसे इसको फैला देना है। तो आप लोग देख सकते हैं बिना सोडा के भी जो है खट्टी दही से सिर्फ ये बहुत अच्छा जो है जालीदार डोसा आपका बनके तैयार होगा, क्रिस्पी डोसा बनकर तैयार होगा। ऊपर से जो है डाल देना है थोड़ा सा तेल, बहुत ही कम तेल में जो है डोसे बनकर तैयार हो जाते हैं। अगर हम तेल नहीं भी डालेंगे ना तो भी ये इजीली जो है बनकर तैयार हो जाएगा। अगर आपको दोनों साइड से सेकना है तो आप लोग दोनों साइड से सेक सकते हैं, नहीं तो ये एक साइड से ही आप लोग देख सकते हैं बहुत ज़्यादा क्रंची हो गया है। तो क्रंची करने के लिए थोड़ा सा ना क्रिस्पी करने के लिए थोड़ा सा करना क्या है, उसको ना तवे पे थोड़ी देर रहने दे तो वो थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आप लोग को तोड़ के दिखा देती हूँ, तुरंत ही है ये, तो क्रिस्पी हो गया है बहुत अच्छे से। और यहाँ पर जो हमारी चटनी है बनकर बिल्कुल तैयार है। लास्ट में चटनी जो है पीस लेने के बाद सरसों तेल, सरसों दाना और हींग का जो है मैंने इस चटनी में तड़का लगाया। बहुत ही प्लेन और सिंपल सी जो है चटनी की और रेसिपी है। सो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को इंस्टेंट डोसा जो है एकदम हेल्दी डोसा है, उसमें इसमें हमने कुछ भी अनहेल्दी नहीं डाला है, तो आप लोग ये बनाकर तैयार कर सकते हैं। इस डोसे को जो है ना ही भिगोना है, रात भर भिगाना है और ना ही बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है पीसने वीसने के लिए, और ना ही उसमें खमन उठने का जो है वो इंतज़ार करना है, वेट करना है। तो आप लोग ये इंस्टेंट डोसा सडनली अगर कोई घर में मेहमान आ जाए तो आप लोग बना सकते हैं। बच्चों लंच बॉक्स के लिए भी जो है आप लोग ये दे सकते हैं बच्चे को ब्रेकफास्ट में या फिर इवनिंग में या फिर रात में भी कभी भी कुछ भी खाने का, हेल्दी फूड खाने का मन किया और बहुत ज़्यादा खाना बनाने का मन नहीं कर रहा है, ज़रूरत नहीं लग रही है, तो आप लोग ये दो डोसे खाकर भी जो है आपका पेट भर सकता है। बहुत ही प्लेन और सिंपल सी रेसिपी है। चलिए उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है सो प्लीज़ करना है मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.